Life is so unpredictable कपल ने फरवरी 2023 में शादी की थी और करीब देड़ साल बाद उनकी दुनिया बिखर गई 19 अगस 2024 को अंकित कालरा का निदन हो गया और उनकी पतनी इंशा का जगजोर देने वाला पोस्ट लोगों के दिलों को चीर गया दरसल 20 अगस्त 2024 को राखी सेलिबरेशन के ठीक एक दिन बाद इंशा घई ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर पती अंकित की एक तस्वीर शेयर किया और अपने फैंस को महज 29 साल की उमर में उनके अचानक निदन की जानकारी थी तस्वीर के उपर लिखा अंकित कालरा की याद में इसके लावत जन से अब तक की डेड़ भी मैंशन की गई हालांकि इंशा ने अपने पती के निधन का कारण नहीं बताया है लेकिन इस खबर ने सभी को चौका दिया है लोग अंदाजे लगा रहे हैं कि ये निधन कार्डियकरस्ट की वज़ा से हुआ है इसके साथ ही इंशा ने एक दिल दहराने वाला नोट लिखा और उन्होंने अपनी गहरी भावनाओं को व्यक्त किया उनकी शादी को अभी सिर्फ डेड़ साली ही हुए थे और इतनी कम उम्र में इंफ्लियूंसर अपने जीवन के सबसे बुरे दौर से गुजर रही है उन्होंने लिखा मुझे एक दिन ले चलो मैं चीजों को अलग तरह से करने का वादा करती हूँ वापस आजाओ बेबी फ्लीज मुझे तुम्हारी याद आती है जैसे इंशा के फैंस ने पोस्ट देखा लोगों को यकीन नहीं हो बाया जहां कुछ लोग इस खबर को पढ़ने के बाद यकीन नहीं कर पाए वहीं कुछ लोगों ने दुआ की और उमीद जताई की ये खबर छूटी हो एक यूजर ने लिखा कि इस नॉट अ फ्रैंक सच में उनको काडिय करेस्ट हुआ था मैंक और यूजर ने लिखा I just can't believe this Is this for real? मैंक और यूजर ने लिखा नजर भी सच्ची होती है मैंक और यूजर ने लिखा बहुत जल्दी चले गए अभी भी यकीन नहीं हो पा रहा है मैंक और यूजर ने लिखा यकीन नहीं कर सकता This is shocking आपको ईश्वर ताकत दे मैंक और यूजर ने लिखा इंशा की बात करें तो इंशा एक डिजिटल क्रियेटर है और उनके इंस्टाग्राम हैंडल पर लगबग साथ लाग से ज्यादा फॉलोवर्स हैं वो एक डिजाइनर भी है इसमृती और इंशा एक क्लोथिंग लेबल हाउस अफ स्टाइल की को ओनर भी है उनके पती अंकित भी एक इंफिलियोंसर ही थे फिलालब वो इस दुनिया से जा चुके हैं आप क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट सेक्षन में हमें लिक करें जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें